Hello everyone, you are most welcome to best notes tutorial. आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो चलिए आज की नई क्लास शुरू करते हैं और आज हम जानेंगे aro और aro exam के लिए कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हमारे पास हैं। तो चलिए आज हम इनको कवर करते हैं। प्रश्न नंबर एक आपके लिए, देहरादून शहर की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए है Guru Ram Rai, option number B है गोरखा राजा Prithvi Narayan Shah, option number C है सिख गुरु गुरु नानक जी और ऑप्शन नंबर डी है मुगल बादशाह औरंगजेब। तो आपका जो सही जवाब होगा वो होगा option number A Guru Ram Rai. Option number A आपका इसमें सही जवाब। इसकी व्याख्या है सातवें गुरु सिख गुरु हर राय के पुत्र थे गुरु राम राय। उन्होंने सत्रहवीं शताब्दी में देहरादून शहर की स्थापना की थी। तो अभी हम चलते हैं अगले एमसीक्यू पे। अगला एमसीक्यू है यहाँ पे, 19वीं शताब्दी में अंग्रेज़ों के विरुद्ध पेशवा प्रतिरोध का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए है Nana Sahab, option number B है रानी लक्ष्मीबाई, ऑप्शन नंबर सी है तात्या टोपे और ऑप्शन नंबर डी है आपका मंगल पांडे। तो सही जवाब होगा आपका option number C Tatya Tope. इसकी व्याख्या देख लेते हैं। सन अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विरोध में एक प्रमुख सेनापति तात्या टोपे ने 19वीं शताब्दी में अंग्रेज़ों के खिलाफ पेशवा प्रतिरोध का नेतृत्व किया था। अब इसमें एक एमसीक्यू ये भी बनता है कि सेनापति तात्या टोपे ने किस शताब्दी में अंग्रेज़ों के खिलाफ पेशवा प्रतिरोध का नेतृत्व किया था? तो वो आपका इस तब उस समय जो सही जवाब आएगा वो 19वीं शताब्दी आएगा, या फिर ये आ सकता है कि किस सन में, तो सन अठारह सौ सत्तावन में। ओके, तो हम चलते हैं अगले एमसीक्यू पे। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, यदि आप हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो seven four zero nine two eight seven one five six हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप या कॉल आप हम लोगों को कर सकते हैं। बाकी यदि आप लोग ukpsc और uksssc की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारा ऐप ज़रूर डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर बी एन ट्यूटोरियल नाम से हमारा ऐप है तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से। Thank you. अगला एमसीक्यू है, किस राजा को शेर दिल या शेर हृदय का राजा के रूप में जाना जाता था? ऑप्शन नंबर ए है राजा Prithvi Raj Chauhan, option number B है राजा राजा जयसिंह, ऑप्शन नंबर सी है राजा सुदर्शन शाह, ऑप्शन नंबर डी है राजा हरि सिंह। तो सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर ए राजा पृथ्वी राज चौहान। इसकी व्याख्या है कि दिल्ली के अंतिम हिंदू राजा राजा पृथ्वीराज चौहान को उनकी बहादुरी और वीरता के लिए शेर दिल या शेर हृदय राजा के रूप में जाना जाता था। ओके, अगला एमसीक्यू है, Uttarakhand में प्रसिद्ध केदारनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? आदि शंकराचार्य, राजा भोज, राजा जस धवल और राजा विक्रमादित्य। तो आपका जो इसमें सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, आदि गुरु शंकराचार्य जी ने। ये तो एक नॉर्मल क्वेश्चन है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट भी है। केदारनाथ के बारे में आप सभी लोग जानते ही होंगे। तो केदारनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? आदि गुरु शंकराचार्य जी ने। माना जाता है कि प्रसिद्ध हिंदू दार्शनिक और धर्मशास्त्री आदि गुरु शंकराचार्य ने आठवीं शताब्दी में Uttarakhand में केदारनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। अगला एमसीक्यू है, Uttarakhand में टिहरी रियासत की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए है सुदर्शन शाह, ऑप्शन बी है राजा पृथ्वी शाह, ऑप्शन नंबर सी है राजा महिपत शाह और ऑप्शन नंबर डी है राजा सूर्यदेव शाह। तो आपका इसमें जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, राजा सुदर्शन शाह। राजा सुदर्शन शाह ने अठारहवीं शताब्दी में Uttarakhand में टिहरी रियासत की स्थापना की थी। अगला एमसीक्यू है, प्राचीन भारत में किस राज्य को देवताओं का निवास कहा जाता था? प्राचीन भारत में, यानी ये जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी है कुमाऊं।
तो इसमें एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री की बात आ रही है तो काशी, मगध, कुरु और।
इसकी व्याख्या देख लेते हैं। कुमाऊं Uttarakhand का एक ऐतिहासिक क्षेत्र है। प्राचीन भारत में अपने कई मंदिरों और पवित्र स्थलों के कारण देवताओं के निवास के रूप में जाना जाता था। क्यों है, किस नदी को Uttarakhand की जीवन रेखा के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए है यमुना, ऑप्शन नंबर बी है गंगा, ऑप्शन नंबर सी है टन और ऑप्शन नंबर डी है भागीरथी। तो सही जवाब होगा आपका कुमाऊं, ऑप्शन नंबर बी। इसकी व्याख्या है कि गंगा, जिसे गंगा के नाम से भी जाना जाता है, आप तो सभी जानते हैं गंगा नदी को गंगा नाम से भी जाना जाता है और इसको Uttarakhand की जीवन रेखा के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि यह राज्य और इसके लोगों के लिए पानी का मुख्य स्रोत क्यों है। किस राजा को भारत का नेपोलियन कहा जाता था? सॉरी, यहाँ पे नेपाल है, रॉन्ग है, नेपोलियन है। राजा पृथ्वीराज चौहान, राजा राजा जयसिंह, राजा पोरस और राजा शेर शाह सूरी। तो सही जवाब होगा आपका राजा शेर शाह सूरी। इसकी व्याख्या है मध्ययुगीन भारतीय शासक राजा शेर शाह सूरी को उनके सैन्य उपलब्धियों और प्रशासनिक सुधारों के लिए भारत का नेपोलियन कहा जाता था। अगला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से किस घटना के कारण सन 2000 में Uttarakhand राज्य का निर्माण हुआ? कुमाऊं और गढ़वाल क्षेत्रों को एक नए राज्य में मिला दिया गया। उत्तर प्रदेश राज्य को दो राज्यों में विभाजित किया गया था। हिमाचल प्रदेश राज्य को दो राज्यों में विभाजित किया गया और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही जवाब होगा आपका option number B, Uttar Pradesh राज्य को दो राज्यों में विभाजित किया गया था। उत्तर प्रदेश के जो दो राज्य थे, पहले उत्तर प्रदेश और उत्तरांचल, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका इसमें सही जवाब होगा। उत्तर प्रदेश राज्य को दो राज्यों में विभक्त किया गया, उत्तर प्रदेश से उत्तरांचल में विभाजित किया गया था। सन 2000 में Uttarakhand राज्य का निर्माण क्षेत्र के लोगों के लंबे समय से चली आ रही मांग का परिणाम था। उत्तरांचल राज्य उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग से बना हुआ है और इसमें तेरह ज़िले हैं। बाकी राज्य निर्माण के लिए जो काफ़ी सारे आंदोलन हुए थे और काफ़ी सारे लोगों ने अपनी जान गंवाई थी, शहीद हुए थे, तो उनके बारे में एक डिटेल वीडियो मैं अगली सीरीज़ में बनाऊंगा। बाकी यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहिए। अगला एमसीक्यू है, कौन सी नदी देहरादून की घाटी से होकर बहती है? यमुना, गंगा, टन, अलकनंदा। तो सही जवाब होगा गंगा। गंगा नदी Uttarakhand की राजधानी देहरादून की घाटी से होकर बहती है। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से Uttarakhand में एक प्रसिद्ध हिंदू तीर्थ स्थल है? वैष्णो देवी, अमरनाथ, केदारनाथ, हेमकुंड साहिब। तो सही जवाब होगा Kedarnath, option number C Kedarnath. वैसे हेमकुंड साहिब भी है, लेकिन ये यहाँ पे एक ही बात की है तो हम केदारनाथ को ही लेंगे। केदारनाथ Uttarakhand में एक प्रसिद्ध हिंदू तीर्थ स्थल है। यह हिंदू धर्म के चार यह हिंदू धर्म के चार पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है, जिसे चार धाम के नाम से भी जाना जाता है।
तो दोस्तों यहाँ से आगे रिकॉर्डिंग इशू हो गया था, तो कल हम यहीं से शुरुआत करेंगे। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.